Beginner maths channel का एकमात्र उद्देश्य गणित के बेसिक कॉन्सेप्ट्स को आसान भाषा में आप तक पहुंचाना है। फिलहाल इस वीडियो सीरीज में मध्य प्रदेश पुलिस परीक्षा 2022 में पूछे जा रहे प्रश्नों की प्रैक्टिस और आसान हल कराया जा रहा है। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। मध्य प्रदेश पुलिस की भर्ती में गणित के पेपर में पूछे जा रहे प्रश्नों को यहाँ पर हल कराया जा रहा है। तो यदि आप मैथ्स के अपने 40 नंबर पक्के करना चाहते हैं तो पूरी प्लेलिस्ट चेक करें, जिसमें मैंने मैथ्स के और भी प्रश्न करवाए हैं जो कि अभी इस भर्ती परीक्षा में पूछे गए हैं। तो आइए हम शुरू करते हैं इस प्रश्न से। प्रश्न में पूछा गया है कि छियासी, नब्बे, उनहत्तर, पैंतालीस और एक्स का औसत तिहत्तर है, तो एक्स का मान बताइए। आपके पास में चार ऑप्शन है, अस्सी, बहत्तर, अठहत्तर, पचहत्तर। तो देखते हैं कैसे करना है। प्रश्न में हमको पाँच नंबर दिए हैं। सबसे पहले छियासी, दूसरा है धन नब्बे, तीसरा है धन उनहत्तर, चौथा है धन पैंतालीस और पांचवा दिया है एक्स, तो लिखेंगे एक्स। अब पांचों संख्याओं का औसत तिहत्तर है, तो हम इसमें यदि पांचों संख्याओं को जोड़ के पाँच का भाग देंगे तो इनका औसत निकल जाता है। औसत निकालने का यही फार्मूला है। तो अब इन संख्याओं को जोड़ेंगे और पाँच का भाग देंगे तो इसका औसत आएगा तिहत्तर। कितना दिया है प्रश्न में? तिहत्तर। अब इसको हल करेंगे। सबसे पहले इनको जोड़ेंगे। छः को जीरो में जोड़ा छः, छः और नौ पंद्रह, पंद्रह और पाँच बीस, बीस का यहाँ लिख दो जीरो, दो आ गया हासिल में, दो और आठ दस, दस और नौ उन्नीस, उन्नीस और छः पच्चीस, पच्चीस और चार उनतीस, ये हो गया दो सौ नब्बे। साथ में x भी है तो धन में आ जाएगा x। यहाँ पे पाँच भाग में था तो दूसरे पक्ष में जाके पाँच गुणे में चला जाएगा, यहाँ भाग में था तो तिहत्तर के साथ जाएगा गुणे में। अब आगे करते हैं, ये दो सौ नब्बे है धन x, इनका गुणनफल आएगा पाँच तिरी पंद्रह का पाँच, एक हासिल में आया पाँच सात पैंतीस और एक छत्तीस, तीन सौ पैंसठ। यहाँ पर x बचेगा, तीन सौ पैंसठ यहाँ पहले से है। अब दो सौ नब्बे एक्स के साथ में धन में है तो दूसरे पक्ष में भेजेंगे तो हो जाएगा ऋण में, ऋण दो सौ नब्बे। अब x का मान क्या आएगा, पाँच में से जीरो गया पाँच और छत्तीस में से उनतीस गया तो सात, तो हमारा आंसर आ गया पचहत्तर। तो ऑप्शन डी हमारा आंसर है पचहत्तर। चलिए ऐसे ही नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। ये बहुत आसान प्रश्न है जो MPPolice की परीक्षा में पूछा गया है। तो ऐसे प्रश्न के नंबर तो हंड्रेड परसेंट मिलने चाहिए। देख लेते हैं कैसे करना है। आपको बताना है कि एक हज़ार स्क्वायर माइनस नौ सौ निन्यानवे का वर्ग किसके बराबर है? तो देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, आप सबने पढ़ा हुआ है कि ए का वर्ग ऋण बी का वर्ग कैसे करेंगे। एक हज़ार का वर्ग को मान लीजिए ए का वर्ग और नौ सौ निन्यानवे को मान लीजिए बी का वर्ग, ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग, और सूत्र होता है ए प्लस बी एक कोष्टक में और ए माइनस बी दूसरे कोष्टक में। तो एक हज़ार स्क्वायर माइनस नौ सौ निन्यानवे स्क्वायर की जगह लिख सकते हैं एक हज़ार प्लस नौ सौ निन्यानवे, दूसरे कोष्टक में एक हज़ार माइनस नौ सौ निन्यानवे। एक हज़ार और नौ सौ निन्यानवे मिलके होगा उन्नीस सौ निन्यानवे, और एक हज़ार में से नौ सौ निन्यानवे जाएगा तो आप जानते हैं केवल एक बचेगा, और एक का इसमें मल्टीप्लाई होगा तो उत्तर वही आ जाएगा उन्नीस सौ निन्यानवे। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है उन्नीस सौ निन्यानवे। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न में हमसे पूछा गया है कि चार हज़ार पाँच सौ छत्तीस बटे उनचास हज़ार आठ सौ छियानवे का सरलतम रूप क्या होगा। तो आइए सबसे पहले चार हज़ार पाँच सौ छत्तीस बटे उनचास हज़ार छियानवे, हमारे पास में चार हज़ार पाँच सौ छत्तीस बटे उनचास हज़ार आठ सौ छियानवे। तो इसको करने के दो तरीके हैं। पहला तो बेसिक तरीका है कि आप दोनों को काटते चले जाओ, लास्ट में आपका सरलतम रूप आ जाएगा। ठीक है, कैसे? चार और पाँच नौ, नौ और तीन बारह, बारह और छः अठारह, अठारह आया मतलब इसमें तीन का भी भाग जाएगा, छः का भी भाग जाएगा, नौ का भी जाएगा। जिससे भी कट रहा होगा नीचे वाला उससे काट देंगे, ऊपर वाला भी। देखते हैं नीचे कहाँ जाता है, चार और नौ तेरह, तेरह और आठ इक्कीस, इक्कीस और नौ तीस, तीस और छः छत्तीस, मतलब इसमें भी नौ का भाग चला जाएगा, इसमें भी नौ, तो पहले नौ नौ से काट लेंगे दोनों को, फिर काटते चले जाओ काटते चले जाओ, तो आपका इन चारों में से कोई ना कोई ऑप्शन आंसर आ जाएगा। लेकिन उससे भी एक आसान तरीका है। तो देखिए ऐसे प्रश्न को करने की एक शॉर्ट ट्रिक भी होती है। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर पहला अंक चार है और आखिरी अंक छः है, यहाँ पर भी पहला अंक चार है और आखिरी अंक छः है। एक दो तीन चार, यहाँ चार अंक है, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पाँच अंक है, मतलब एक अंक यहाँ पर ज़्यादा है। यदि ऐसी संख्याएं आपको मिले तो आपको समझ जाना है कि छोटी संख्या में ग्यारह का गुना हुआ होगा तब बड़ी संख्या आई है। वो कैसे, उदाहरण से समझते हैं। मान लेते हैं कि तीन सौ बासठ एक संख्या है, इसमें यदि ग्यारह का गुणा करेंगे तो देखिए क्या होगा, कमाल देखिए। यहाँ पर तीन नंबर है तो सबसे पहले तो चार नंबर हो जाएंगे। पहला अंक तीन होगा और आखिरी दो होगा, बीच में दो नंबर आएंगे, वो कौन से होंगे? पीछे से शुरू करते हैं, यह है दो, दो में छः जोड़ दो आठ, यहाँ आ जाएगा आठ, और छः में तीन जोड़ दो, यह आ जाएगा नौ। तो ग्यारह को की गुना करने की ट्रिक ये है कि पहला और आखिरी अंक लिख लीजिए और फिर आखिरी अंक से जोड़ते चले जाइए। जैसे दो और छः आठ यहाँ पर आया, छः और तीन नौ यहाँ पर आया। एक बार चेक कर लेते हैं सही गुना है या गलत। ग्यारह दूनी बाईस का दो बचेगा दो, ग्यारह छः छियासठ और दो अड़सठ के आठ, फिर हाथ के आए छः, ग्यारह तीन तैंतीस और छः उनचालीस, तो आपका करेक्ट आंसर आया। एक और उदाहरण देख लेते हैं। मान लीजिए कोई भी नंबर ले लीजिए, चार हज़ार पाँच सौ बत्तीस मान लेते हैं ये, इसमें ग्यारह का गुणा करना है। तो क्या ट्रिक बताई मैंने, सबसे पहले तो आखिरी का अंक वही आएगा और शुरू का अंक वही आएगा। यहाँ पर चार अंक है तो यहाँ पर पाँच आएंगे, तो एक और दो, अब इसके बीच में तीन अंक आएंगे, वो कौन से देखिए, दो और तीन पाँच यहाँ आ जाएगा, तीन और पाँच आठ यहाँ आ जाएगा, पाँच और चार नौ यहाँ आ जाएगा। बिना गुना किए हम लोगों ने ग्यारह से गुना निकाल लिया। देख लेते हैं, ग्यारह दूनी बाईस का दो बचा दो, दो यहाँ हासिल आया, ग्यारह तिरी तैंतीस और दो पैंतीस के पाँच बचा तीन, तीन यहाँ हासिल आया, ग्यारह पाँच पचपन और तीन आठ अट्ठावन, आठ यहाँ पाँच यहाँ पे हासिल आया, ग्यारह चौक चौवालीस और पाँच उनचास, तो चार उनचास हज़ार आठ सौ बावन आपका आंसर आया। ऐसे ही यहाँ इस प्रश्न में देखिए चार हज़ार पाँच सौ छत्तीस ऊपर है और उनचास हज़ार आठ सौ छियानवे नीचे है। इसका पहला अंक चार है, इसका भी पहला अंक चार है, इसका लास्ट अंक छः है, इसका भी लास्ट अंक छः है। इसमें ऊपर चार अंक है और एक अंक बढ़ के नीचे पाँच अंक है। छः और तीन नौ, नौ यहाँ आ गया, तीन और पाँच आठ यहाँ आ गया, पाँच और चार नौ यहाँ आ गया। पहला और आखिरी अंक अपनी जगह पे है, तो मतलब इसमें हंड्रेड परसेंट ग्यारह का गुणा हुआ है। एक बार देख लीजिए, चार हज़ार पाँच सौ छत्तीस गुणित ग्यारह, ग्यारह छः छियासठ के छः हासिल आया छः, ग्यारह तीन तैंतीस और छः उनहत्तर, नौ यहाँ आएगा, छः हाथ का आया, सॉरी यहाँ पर आएगा तीन क्योंकि उनचालीस हुआ, ग्यारह पाँच पचपन और तीन अट्ठावन के आठ और पाँच यहाँ पर आ जाएंगे, ग्यारह चौक चौवालीस और पाँच उनचास, उनचास हज़ार आठ सौ छियानवे वही नंबर है, यानी पैंतालीस सौ छत्तीस का भाग उनचास हज़ार आठ सौ छियानवे में देंगे तो ग्यारह बार जाएगा, मतलब ये एक बार कटेगा और ये ग्यारह बार, तो हमारा आंसर आ जाएगा एक बटे ग्यारह, ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर है। तो ये आसान सी ट्रिक है और एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न है जो MPPolice EXAM में अभी पूछा गया है, तो आप अपनी तैयारी अच्छी रखिए और यदि मैथ्स की अच्छी तैयारी चाहते हैं और चालीस नंबर पूरे पक्के करना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वीडियो सर्च करने में दिक्कत ना हो। धन्यवाद।